क्या Big Apple अपने फायदे के लिए कुछ ज्यादा ही भारी हो रहा है? हाल ही में हुए एक अध्ययन से पता चला है कि न्यूयॉर्क शहर डूब रहा है। और यह समझिए, यह सब उन ऊंची गगनचुंबी इमारतों के कारण है। जाहिर है, पूरी घटना को धंसाव कहा जाता है, जो तब होता है जब पृथ्वी की सतह थोड़ी थोड़ी करके बैठ जाती है या अचानक डूब जाती है। नरम तलछटों का खिसकना और शहर का वजन ही इस डूबने की अनुभूति के पीछे जिम्मेदार है। अब ज्यादा घबराओ मत। अध्ययन में पाया गया कि न्यूयॉर्क प्रति वर्ष शून्य दशमलव शून्य चार से शून्य दशमलव शून्य सात इंच की दर से डूब रहा है। निश्चित रूप से यह ज्यादा नहीं लगता, लेकिन शहर के कुछ हिस्से इससे भी अधिक तेजी से डूब रहे हैं। डूबने की यह स्थिति शहर के लिए थोड़ी परेशानी खड़ी कर सकती है, खासतौर पर इसलिए क्योंकि यह पहले से ही काफी निचला इलाका है और आठ मिलियन से ज्यादा लोगों का घर है। इसलिए यह महत्वपूर्ण है कि स्थानीय अधिकारी बढ़ते बाढ़ के खतरे और समुद्र के बढ़ते स्तर से निपटने के लिए कुछ रणनीतियां लेकर आए। हालांकि मुझे यकीन नहीं है कि विशाल समुद्री दीवारें बनाना ही सही रास्ता है। हमें शायद उससे थोड़ा अधिक रचनात्मक होने की आवश्यकता होगी। भूविज्ञानी यह सुनिश्चित करना चाहते हैं कि हम सभी इस बात से अवगत हों कि तट, नदियों या झीलों के पास अधिक ऊंची इमारतों का निर्माण भविष्य में बाढ़ के खतरों में योगदान कर सकता है। इसलिए हमें वास्तव में बाएं और दाएं गगनचुंबी इमारतों का निर्माण शुरू करने से पहले दो बार सोचने की जरूरत है। हाल के अध्ययनों में वैज्ञानिकों ने न्यूयॉर्क शहर की सभी इमारतों के कुल द्रव्यमान की गणना की। उनमें से एक मिलियन से अधिक, और यह एक दशमलव छह आठ ट्रिलियन पाउंड तक बढ़ जाता है। भारी भार की बात करें। अब उनमें सड़कों, फुटपाथों, पुलों और अन्य पक्के क्षेत्रों का भार शामिल नहीं था। तो आप केवल कल्पना ही कर सकते हैं कि शहर पर और कितना भार बढ़ जाएगा। लेकिन हे, इन सीमाओं के साथ भी शोधकर्ताओं ने रेत, गाद, मिट्टी के जमाव और अच्छे पुराने आधार सहित न्यूयॉर्क के नीचे के जटिल भूविज्ञान को ध्यान में रखते हुए बहुत अच्छा काम किया। उन्होंने पाया कि कुछ प्रकार की मिट्टी, जैसे मिट्टी और कृत्रिम भराव, के धंसने की संभावना अधिक होती है। दूसरी ओर आधारशिला काफी दृढ़ रहती है और उन गगनचुंबी इमारतों को यथास्थान बनाए रखती है। तो कम से कम हमें इस बारे में चिंता करने की जरूरत नहीं है कि साम्राज्य की राज्य इमारत जल्द ही किसी भी समय ढह जाएगी। उपग्रह डेटा के साथ अपने फैंसी मॉडल की तुलना करते हुए शोधकर्ताओं ने शहर का एक नक्शा बनाया जिसमें दिखाया गया है कि कहां डूब रहा है
और क्या?
बढ़ता शहरीकरण और भूजल पंपिंग और निकासी से हालात और बदतर हो रहे हैं। क्या आपको नहीं लगता कि अब समय आ गया है कि हम अपने संसाधनों की सुरक्षा करना शुरू करें? मैं अभी अपना बैग पैक करना शुरू नहीं करूंगा।
इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता भी कुछ गंभीर डूबने की कार्रवाई का सामना कर रही है। वास्तव में इसके कुछ हिस्से 2050 तक पानी के नीचे हो सकते हैं। यह वास्तविक जीवन की अटलांटिस स्थिति की तरह है। जकार्ता में 30 मिलियन से अधिक लोग अब निर्णय ले रहे हैं कि क्या उन्हें पूरे शहर को स्थानांतरित करना चाहिए। अगर वहां कोई शहर है तो हमें डूबने की चिंता करनी चाहिए, वह निश्चित रूप से वेनिस है। लेकिन आप पूछ सकते हैं कि यह गोता लगाने के लिए इतना उत्सुक क्यों है? खैर, मैं आपको जटिल सच्चाई बताता हूं। आप देखिए, वेनिस ने घटिया नींव वाले दलदली लैगून पर दुकान स्थापित करने का निर्णय लिया। जैसे जैसे समय बीतता गया, नीचे की जमीन इसे एक साथ नहीं रख सकी और कुचली हुई मार्शमैलो की तरह सिकुड़ने लगी। इसके अलावा शहर भूजल को ऐसे निगल रहा है जैसे कि यह चलन से बाहर हो रहा है या कुछ और। इस गूदेदार केक के शीर्ष पर चेरी यह है कि समुद्र का स्तर भी धीरे धीरे बढ़ रहा है।
और क्या?
वे गुप्त प्लेट टेक्टोनिक्स हंस रहे हैं। एड्रियाटिक प्लेट को एपिनेन पर्वत के नीचे धकेलकर वेनिस को नीचे की ओर अतिरिक्त धक्का दिया गया। किसी के पास भूजल पंपिंग बंद करने का शानदार विचार था, यह सोचकर कि वे डूबती हुई घटनाओं को रोक सकते हैं। लेकिन अपने गोंडोल पकड़ो। एक नए अध्ययन से पता चला है कि डूबना पूरी तरह से रुका नहीं है, बस थोड़ा धीमा हो गया है। इससे पता चलता है कि पूरा क्षेत्र झुका हुआ है। और ऐसा इसलिए है क्योंकि पूर्व की ओर समुद्र का स्तर थोड़ा थोड़ा नीचे गिर रहा है और वेनिस थोड़ा ऊंचे सिरे पर स्थित है। आप सोच रहे होंगे कि एक साल में वेनिस कितना डूबता है, है ना? इस चौंकाने वाले खुलासे के लिए खुद को तैयार रखें। यह प्रति वर्ष लगभग शून्य दशमलव शून्य चार से शून्य दशमलव शून्य सात इंच की दर से डूब रहा है, न्यूयॉर्क के समान। इस गति से अगले 20 वर्षों में यह समुद्र तल से तीन इंच नीचे डूब सकता है। वेनिस के मछलीघर में तब्दील होने से बचने के लिए स्थानीय लोग पानी को लैगून में गिरने से रोकने के लिए विशेष अवरोधों का निर्माण कर रहे हैं। लेकिन अपनी सांसें मत रोकिए, क्योंकि इस परियोजना में आपकी अपेक्षा से अधिक देरी हुई है। ओह, और क्या आपने वेनिस में पुरानी शैली का आकर्षक माहौल देखा है? ऐसा सिर्फ इसलिए नहीं है क्योंकि वे विंटेज लुक के प्रशंसक हैं। वह खारा पानी इमारतों पर कहर बरपा रहा है, जिसका कारण पानी का स्तर लगातार मूल नमी प्रूफिंग को तोड़ना है। अब पानी चिनाई तक पहुंच गया है और कई अपार्टमेंटों के भूतल अब रहने के लिए पर्याप्त सुरक्षित नहीं है। अब वेनिस कब खाई में गोता लगाएगा? यह निश्चित रूप से कहना कठिन है। धंसाव और समुद्र का बढ़ता स्तर मैराथन में कछुए की तरह धीमा और अप्रत्याशित है। लेकिन विशेषज्ञों ने मजाक में चेतावनी दी है कि अगर चीजें इसी तरह जारी रहीं तो वेनिस 2100 तक लहरों के नीचे बैकस्ट्रोक कर सकता है। हालांकि डरे नहीं। वे इतिहास और संस्कृति के इस तैरते रत्न को हॉलीवुड की आपदा फिल्म बनने से बचाने की पूरी कोशिश कर रहे हैं।
तो अभी वेनिस दिवस की यात्रा रद्द न करें। न्यू ऑरलियंस में भी पानी की एक अजीब स्थिति चल रही है। आप देखिए, यह जीवंत स्थान शुरू में समुद्र तल से केवल एक ऊंचाई पर बनाया गया था और अब यह धीरे धीरे डूब रहा है। पुराने दिनों में जब शहर का एक क्षेत्र जिसे फ्रेंच क्वार्टर कहा जाता था, बस बस रहा था, लोगों को अपने पास जो कुछ भी था उसी से काम चलाना पड़ता था। उन्होंने सबसे अच्छी भूमि पाई जो उन्हें मिल सकती थी, लेकिन वह समुद्र तल से केवल लगभग दस फीट ऊपर थी। और हमें यह नहीं भूलना चाहिए, शहर का बाकी हिस्सा पैनकेक की तरह समतल है, फ्रेंच क्वार्टर के आसपास का क्षेत्र उससे थोड़ा ही नीचे है। अब, भले ही वे जानते थे कि वे कुछ कठिन बाधाओं का सामना कर रहे हैं, साधन संपन्न न्यू ऑरलियंस निवासियों ने अपने घरों को बाढ़ प्रवण भूमि से ऊपर उठाने की पूरी कोशिश की, जिसे उन्होंने अपने घर के रूप में चुना था। अभी और है। न्यू ऑरलियंस के नीचे की जमीन जेलो की प्लेट की तरह हिल रही है। वास्तुकारों को चीजें छोटी और आकर्षक रखनी पड़ी क्योंकि उन्हें डर था कि मिट्टी ऊंची संरचनाओं का भार नहीं संभाल पाएगी। उन्होंने दो या ढाई मंजिलों पर टिके रहकर इसे सुरक्षित रखा। यहीं पर यह दिलचस्प हो जाता है। शहर ने 1900 के दशक में एक फैंसी जल निकासी प्रणाली स्थापित की, यह सोचकर कि इससे उनकी पानी की समस्या हल हो जाएगी। और जब ऐसा हुआ, तब भी यह एक गड़बड़ थी। लेकिन इससे दलदल वगैरह में मदद मिली। इसने अनजाने में मिट्टी से जीवन सोख लिया। हाँ, जमीन को ऊंचा और सूखा छोड़ दिया गया था, उसे स्थिर रखने के लिए पर्याप्त तलछट और पानी के बिना। 1930 के दशक तक चीजें और भी उलट-पुलट हो गईं। शहर का एक तिहाई हिस्सा समुद्र तल से नीचे था। और जब तक तूफान कैटरीना ने अपना भव्य प्रवेश किया, तब तक यह संख्या आसमान छू गई, लगभग 50 परसेंट तक। ओह, और यहां सोने पर सुहागा है। समुद्र के स्तर ने हीलियम गुब्बारे की तुलना में तेजी से बढ़ते हुए पार्टी में शामिल होने का फैसला किया। तो अब न केवल न्यू ऑरलियंस डूब रहा है, बल्कि आसपास का क्षेत्र भी समुद्र तल से कई डिग्री नीचे है। तो हम इन सभी डूबते शहरों के बारे में क्या कर सकते हैं? उदाहरण के लिए, हम अपने पानी की खपत को थोड़ा बेहतर ढंग से प्रबंधित कर सकते हैं। हम यूं ही धरती से भूजल चूसते नहीं रह सकते, जैसे कि कल है ही नहीं। हमें अपने शहरी केंद्र की प्यास बुझाने के लिए नए तरीके खोजने होंगे। इसके बारे में सोचो। हम सतही जल को शुद्ध कर सकते हैं या खारे समुद्री जल को मीठे घोल में भी बदल सकते हैं। बेशक, यह सब काम करने के लिए हमें भारी मात्रा में ऊर्जा की आवश्यकता होगी। महान शहरी जल प्रबंधन की बात करते हुए मैं आपको डेनमार्क के नी नामक शहर के बारे में बताता हूं। इन लोगों ने सब कुछ समझ लिया है। वे वर्षा जल एकत्र करते हैं और इसका उपयोग अपने शौचालयों और वॉशिंग मशीनों की आपूर्ति के लिए करते हैं।
देखने के लिए धन्यवाद। यदि आपने इस वीडियो का आनंद लिया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए।